मेरे आधाय दुरिगन, मेरे शिक्षक गण और मेरे सहपाती भाईया बैनों मेरे आधाय जाओंगे, एक कहानी के सब्सक्रत कर दिजा रहा हूँ उसमें जो भी गलतियो ध्यान न देकर शमा करे मेरे कहानी का नाम है महानता एक में सहारा बुलिया थी, उसके साथ कोई नहीं था वहाँ दिल भर लखडिया इखती करती थी और उसका गठर बांद कर बेचती थी और कुछ लखडिया घर ले जाकर उपयोग में लाती थी वहाँ एक दिल का साड़क के किनारे खड़ी थी पास ही लखडियों का गठर तो बुलिया हारा निचुत वाले को ललचाई नजरों से देखती थी और गठी तोड़ात लगा दो यह लखड़ी का गठर उपयोग में लेकिन बुलिया की मौद किसी में नहीं की तभी वहां से माद्यों गुजरे उपयों में देखा कि बुलिया की मौद कोई नहीं कर रहा है उन्हें पहुत दुखवा तभी बुलिया के पास जाते हैं और कहते हैं अम्मा आप इस बोजे को कहा ले जाओगी बुलिया कहते हैं बेटा गल ले जाओगी तोड़ा सब्रादे यह लगरी का गटर मेरे सिर्फर रखने मेरे मेरे मदद कर महाद्यों कहते हैं अम्मा आप कैसे ले जाओगी आप पूड़ी हो कमजोड भी आप कैसे ले जाओगी बुलिया कहते हैं बेटा इसे किसी भी तड़ा गड़ तो ले जा नहीं है नहीं तो रोटी कैसे बना के काओगी बुलिया ने अपनी विवस्ता जता है महाद्यों ने गटर अपने सिर्फर रखा और कहते हैं अम्मा घर का रास्ता बताओ बुलिया महाद्यों को निहारने लगी निहारने लेकिन करती क्या महाद्यों का आगे हितना प्रेम भरा था इबहर आगे आगे चल दी महाद्यों उनके पीछे पीछे चल दिये बुलिया महाद्यों को मन ही मन आशिष दिये जा रही थी यही महाद्यों आगे चल कर गुवरिंद रानाडेक के नाम से पशित्त हुए यह महाद्यों स्वदंत भारत के जुनाया दिस्त थे और इस कहाने से हमें यहाद शिक्षा मिलती है helping the artistic person and helping them in their way बुड़े वे सारा वेक्ट्यों की मदद करने चाहिए और उनके काई में सहयोग देना चाहिए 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 राम कश्णी ठान पारे एनुवा जिनेखा बाबत राम कश्णी ठान पारे मानने में कुझ्णी जीन एंडे बले से लगा दिया कहानी में संदेश था, आनन्द था और कहानी को सुनके और सुनने की प्रेंड़े राज पुमारी के लिए जोड़ना कहानी के लिए कहां के रुपेटा करणवाची निस अनुमासे गाव कौंसा? बेलबारी अभी कौंसी क्लास में हो? माची माची? बहुत खुसी हुई बहुत प्रदिवा सालीप बाला क्या राज कुमार इसको भी संमान लेदी 25 जाव उपे बाला बाला कुमार अनुमा कुंसी जी ने 25 जाव उपे कि राशी और विवी करणजी की प्रदिमा हाँ तू डांस काली